तो स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। इस वीडियो के अंदर हम रिव्यू करने वाले हैं एक और धमाकेदार ऐसे में आईपीओ का, जिसका नाम है Transteel Seating Technologies limited. ये कंपनी इनकॉर्पोरेट हुई थी उन्नीस सौ पंचानवे में, यानी कि करीबन 28 साल पुरानी ये कंपनी है। तो आइए जानते हैं इस कंपनी के बिजनेस के बारे में। तो Transteel Seating एक फर्नीचर कंपनी है। ये कंपनी कॉरपोरेट ऑफिस के लिए, स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइजेस के लिए, education institute, government work place, professional service, health care, इस तरह की और भी बहुत सारी सेक्टर्स के लिए फर्नीचर मैन्युफैक्चरिंग का काम करती है। यानी कि ये कंपनी स्टील के टेबल, कुर्सी, ड्रॉवर इस तरह के प्रोडक्ट मैन्युफैक्चरिंग करती है और उसको सेलिंग का काम करती है। ये कंपनी बी टू सी के साथ साथ बी टू बी के मॉडल पर भी काम करती है। बी टू सी यानी कि बिजनेस टू कंज्यूमर, यानी कि ये डायरेक्ट रिटेल में अपना माल बेचती है। साथ ही बड़ी कंपनियों को भी ये माल सप्लाई करती है, जो कि बी टू बी के अंदर आता है, यानी कि बिजनेस टू बिजनेस, यानी कि कोई बड़ी कंपनी या बड़ा ऑफिस बड़े पैमाने में इनको ऑर्डर देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं। इस तरह के ऑर्डर भी ये कंपनी रिसीव करती है। यानी कि अगर किसी को बल्क में कुर्सी, टेबल या फिर ड्रॉवर चाहिए तो इस तरह के भी ये डील करती है कंपनी। तो आपको समझ में आ गया होगा कि आखिर ये कंपनी काम क्या करती है। स्टील के प्रोडक्ट बनाकर उनको बेचने का काम ये कंपनी करती है, जैसे कि टेबल, कुर्सी, ड्रॉवर। तो अब इस कंपनी के फाइनेंशियल देख लेते हैं। तो मार्च 2021 के अंदर इस कंपनी की टोटल एसेट थी 2548 लाख रुपए की, जो कि इस साल सितंबर 2023 में हो गई है दस हज़ार बासठ लाख रुपए की। साथ ही रेवेन्यू की बात करें तो बाईस सौ सतासी लाख रुपए का रेवेन्यू 2021 में इस कंपनी का था, जो कि मार्च 2023 के अंदर बढ़कर हो गया है पाँच हज़ार नौ सौ इकसठ लाख रुपए का। अगर इस कंपनी के प्रॉफिट की बात करें तो मार्च 2021 के अंदर इस कंपनी को कोई भी प्रॉफिट नहीं था, लेकिन उसके अगले ही साल इस कंपनी को प्रॉफिट हो गया है। मार्च 2022 में इस कंपनी का प्रॉफिट था एक सौ उनसठ लाख रुपए का, जो कि इस साल मार्च 2023 में बढ़कर हो गया है 909 लाख रुपए का। इस कंपनी के ऊपर अगर उधारी यानी कि बोरिंग्स की बात करें तो बैलेंस शीट के अंदर इन्होंने कोई भी बोरिंग्स या उधारी शो नहीं की है। इस कंपनी के पास रिजर्व कैश की बात करें तो 446 लाख रुपए की रिजर्व कैश मार्च 2021 में इस कंपनी के पास थी, जो कि इस साल मार्च 2023 में बढ़कर हो गई है तेईस सौ पचासी लाख रुपए की। ओवरऑल देखें तो इस कंपनी के फाइनेंशियल ठीक ठाक है, बैलेंस शीट भी बहुत ही अच्छी है इस कंपनी की और कंपनी लगातार प्रॉफिट भी जनरेट कर रही है। रेवेन्यू और एसेट के अंदर भी इस कंपनी ने अच्छी ग्रोथ दिखाई है। इस कंपनी के अगर पीयर कंपैरिजन की बात करें तो दो पीयर कंपैरिजन दिख रहे हैं। पहला है सीजन फर्निशिंग लिमिटेड और दूसरा है शाश्वत फर्निशिंग सॉल्यूशन लिमिटेड। अगर आईपीओ वाली कंपनी का ईपीएस की बात करें तो छः पॉइंट अस्सी का ईपीएस आईपीओ वाली कंपनी का है, सीजन का है जीरो पॉइंट पैंतीस का और शाश्वत का है एक पॉइंट जीरो चार का। अगर रिटर्न ऑन नेटवर्क की बात करें तो आईपीओ वाली कंपनी की रिटर्न ऑन नेटवर्क है सैंतीस पॉइंट इक्कीस की, सीजन की है माइनस में चालीस पॉइंट पंचानवे की और शाश्वत की है पाँच पॉइंट चौवालीस की। यानी कि रिटर्न ऑन नेटवर्क के मामले में आईपीओ वाली कंपनी बाकी दोनों कंपनियों से आगे है और इसकी रिटर्न ऑन नेटवर्क भी शानदार है।
अगर पीई की बात करें तो आईपीओ वाली कंपनी का पीई है सोलह पॉइंट इक्यानवे का, सीजन का है ग्यारह पॉइंट चौवन का और शाश्वत का है इकतीस पॉइंट तिहत्तर का। यानी आईपीओ वाली कंपनी अपना आईपीओ सस्ती वैल्यूएशन पर ला रही है, लेकिन सीजन फर्निशिंग से इसका पी थोड़ा बहुत ही ज़्यादा है, लेकिन हम इसे कह सकते हैं कि आईपीओ वाली कंपनी अपना आईपीओ सस्ती वैल्यूएशन पर ला रही है। तो ये तो हो गई इस कंपनी के फाइनेंशियल। अब जान लेते हैं आईपीओ की डिटेल्स, इसके बाद जानेंगे इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं। तो आईपीओ का टोटल इशू साइज है उनचास करोड़ अट्ठानवे लाख रुपए का, जिसमें से सैंतालीस करोड़ उनचास लाख रुपए का फ्रेश इशू है और दो करोड़ उनचास लाख रुपए का ऑफर फॉर सेल है। इस आईपीओ के शेयर की फेस वैल्यू है दस रुपये पर शेयर। आईपीओ लिस्ट होगा एनएसई की एसएमई प्लेटफॉर्म पर और रिटेल के लिए इस आईपीओ में पैंतीस परसेंट का रिजर्वेशन रखा गया है, पचास परसेंट का क्यूआईबी के लिए और पंद्रह परसेंट का एचएनआई कैटेगरी के लिए रखा गया है। आईपीओ के एक लॉट में होंगे दो हज़ार शेयर, जिसके लिए आपको देने होंगे एक लाख चालीस हज़ार रुपये। आईपीओ के ओपन डेट है तीस अक्टूबर, क्लोज डेट है एक नवंबर, बेसिक ऑफ अलॉटमेंट होगा छः नवंबर और लिस्टिंग होगी नौ नवंबर को। और जिनको आईपीओ नहीं लगा उनको सात नवंबर तक अकाउंट में रिफंड मिल जाएगा। तो अब जान लेते हैं इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं इस आईपीओ का ऑब्जेक्ट क्या है, यानी कि ये कंपनी आईपीओ से मिले पैसों का इस्तेमाल कैसे करने वाली है। तो सबसे पहले ये कंपनी रीपेमेंट करने वाली है, यानी कि कुछ इनके ऊपर उधारी है उसको चुकता करेगी। उसके बाद ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट के लिए कुछ खर्चा करने वाली है, साथ ही कुछ पैसा वर्किंग कैपिटल और जनरल कॉर्पोरेट के लिए करने वाली है। तो इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए कि नहीं। अगर फाइनेंशियल देखें तो इस कंपनी के फाइनेंशियल ठीक ठाक है, प्रॉफिट, एसेट और रेवेन्यू के अंदर इस कंपनी ने ग्रोथ दिखाई है। साथ ही इस कंपनी का जीएमपी चल रहा है फिलहाल 21 परसेंट के आसपास, जो कि बहुत ही कम हो जाता है, करीबन 30 से 40 परसेंट तो चाहिए था, लेकिन सिर्फ रिस्की ट्रेडर इसमें पैसा लगाए, क्योंकि फिलहाल मार्केट की कंडीशन ठीक नहीं है, मार्केट लगातार गिरे जा रहा है। ऐसे में आईपीओ में पैसा लगाना थोड़ा सा रिस्की हो जाता है, खास करके लो जीएमपी वाले आईपीओ में। अब इस कंपनी के अगर काम की बात करें तो जिस सेक्टर के अंदर वो जैसा काम ये कंपनी करती है उसके अंदर कंपटीशन बहुत ज़्यादा हो सकता है, क्योंकि ऐसा कोई यूनिक काम नहीं है इस कंपनी का, ना ही मोनोपोली बिजनेस करती है। जो काम ये कंपनी करती है उस तरह का काम ऑलरेडी बहुत सारी कंपनियां कर रही होगी जो कि अनलिस्टेड है। साथ ही इससे बड़ी कंपनियां भी बहुत सारी होगी और जिस तरह का सामान ये कंपनी बेचती है उस तरह का सामान तो बहुत सारी कंपनियां बेच सकती है। आजकल तो ऑनलाइन भी बहुत सारी जगहों पर इस तरह के प्रोडक्ट मिल जाते हैं, साथ ही आप चाइना से भी सस्ते दामों पर मंगा सकते हैं। तो ऐसा कुछ डिमांडिंग काम नहीं लगता इस कंपनी का और फिलहाल इसका जीएमपी भी बहुत ही कम है। लेकिन अप्लाई अगर आपको करना है, अगर आप रिस्की ट्रेडर है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बाकी अगर इसका जीएमपी में उछाल देखने को मिलता है तीस चालीस परसेंट के आसपास, या फिर इसके सब्सक्रिप्शन के अंदर हमें उछाल देखने को मिलता है, तो आप इस आईपीओ में अप्लाई करने के बारे में सोच सकते हैं। और एक बात, इस आईपीओ का इशू साइज भी बहुत बड़ा है, पचास करोड़ का है। एक एसएमई आईपीओ के लिए पचास करोड़ बहुत बड़ी रकम हो जाती है। खास करके पचास करोड़ वाले जितने भी एसएमई आईपीओ होते हैं वो मैक्सिमम लिस्टिंग के दिन कम लिस्टिंग गेन देते हैं या फिर माइनस में चले जाते हैं। तो आप इस आईपीओ में सोच समझ कर ही पैसा लगाए या फिर इसके जीएमपी में और सब्सक्रिप्शन में उछाल ना देखने को मिले तो इसे अवॉइड कर दे।
अगर आप इसी तरह आईपीओ की या शेयर मार्केट की अपडेट चाहते हैं तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल और व्हाट्सअप चैनल को जरूर ज्वाइन कीजिए, लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर ही। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ऑल में सेलेक्ट करके जरूर जाइए। Thank you.